हेलो दोस्तों, मैं जयकांत सैनी स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल BharatIQ में। हम डिस्कस कर रहे हैं Rajasthan Patrika newspaper Jaipur edition 16 दिसंबर। तो बने रहिए इस वीडियो में साथ तक। There is lot to know and lot to discuss. तो आइए शुरू करते हैं आज का डिस्कशन। पेज नंबर में बात की जा रही है, ये बात की जा रही है प्रणब दा की। भारत के राष्ट्रपति रह चुके हैं प्रणब दा। तो इनकी एक किताब है जिसको लेकर के भी चर्चाएं चल रही हैं, काफ़ी चर्चा में है। ये किताब का नाम याद रखिएगा, द प्रेसिडेंशियल ईयर्स। ये प्रणब मुखर्जी की किताब है, द प्रेसिडेंशियल ईयर्स। हाल ही में मुखर्जी साहब का निधन होकर चुका है और भारत के राष्ट्रपति भी रह चुके हैं प्रणब मुखर्जी साहब। बहुत अच्छे इकोनॉमिक प्लानिंग में शामिल थे, वित्त मंत्री रह चुके हैं। इसके अलावा भारत रत्न से सम्मानित भी हैं। तो मेरा आपसे दो प्रश्न है यहाँ पे कि इनको भारत रत्न किस वर्ष मिला था और प्रेसिडेंट किस नंबर के प्रेसिडेंट जो भारत के रहे हैं, तो ये मेरे को आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। पेज नंबर में बात की जा रही है, ये एक पार्क बनाया जा रहा है, सोलर पार्क एक प्रकार से, रिन्यूएबल एनर्जी पार्क इसको बोलते हैं। तो रिन्यूएबल एनर्जी पार्क कहाँ बनाया जा रहा है? कच्छ में बनाया है, दुनिया कच्छ गुजरात में दुनिया का सबसे बड़ा रिन्यूएबल एनर्जी पार्क इसको बताया जा रहा है, क्योंकि ये लगभग सिंगापुर और बहरीन जैसे देशों के बराबर है। तो आप समझ सकते हैं किसी देश के बराबर इसका एरिया है तो बहुत बड़ा होगा ये। तो ये रिन्यूएबल एनर्जी पार्क है जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये सोलर प्लेट्स लगाई गई हैं। तो यहाँ पे बहुत अच्छी मात्रा में बिजली का उत्पादन होगा। तो इसका शिलान्यास पीएम मोदी साहब ने किया है। तो इसके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए कि गुजरात के कच्छ में इसको लगाया गया है। पेज नंबर में बात की जा रही है, ये न्यूज़ है वाइस एडमिरल श्रीकांत, इनका निधन हो गया है। तो वाइस एडमिरल श्रीकांत हैं ये, आ, मतलब प्रेजेंट में नौसेना में थे, अधिकारी थे ये, वाइस एडमिरल पद पर थे ये। तो इनका निधन कोरोना के कारण हो गया है। तो इनके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए, प्रश्न पूछा जा सकता है। पेज नंबर में बात की जा रही है, भारत में 26 जनवरी को अब जो रिपब्लिक डे हुआ तो वहाँ पे हमारे जो मुख्य अतिथि होंगे उनका नाम है बोरिस जॉनसन। तो ये हैं ब्रिटिश के, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री हैं ये, तो इन यूके के प्रधानमंत्री हैं बोरिस जॉनसन। तो ये यहाँ पे गेस्ट होंगे 26 जनवरी 2021 को। तो ये भी इंपॉर्टेंट चीज़ है, पूछा जा सकता है इसके बारे में। पेज नंबर छः पे बात की जा रही है, ये आभा सिंह जी है, सुप्रीम कोर्ट में एडवोकेट हैं ये। तो यहाँ पे एक एडिटोरियल लिखा है इन्होंने मादा भ्रूण हत्या को लेकर के। मादा भ्रूण हत्या को लेकर के क्या है, सबसे पहले तो एक एक्ट बनाया गया था, pre conception and pre natal diagnostic techniques act उन्नीस सौ चौरानवे, इसे देखा है पीसीपीएनडीटी। कभी आप अस्पताल में जब जाएंगे तो आपको लिखा दिख जाएगा ये पीसीपीएनडीटी, कई बार देखा दिख जाता है ये आपको, बहुत ही पॉपुलर टर्म है पीसीपीएनडीटी। तो इसके तहत क्या किया जाता है, जब भी कोई अपने लिंग को निर्धारित करने का कोशिश करता है कि किसी के फीमेल हुआ है, फीमेल होगा या मेल होगा, तो आपको पता होगा इस प्रकार की इस प्रकार की चीज़ें हरकतें की जाती हैं गलत तरीके से, उसको रोकने के लिए ये एक्ट है, ताकि आप ये पता ना कर सको कि कोई भी जो बच्चा होने वाला है, कोई भी जो भ्रूण होने वाला है, वो फीमेल होगा या मेल होगा, तो उसको रोकने के लिए, यानी सेक्स को डिटरमाइन करने से रोकने के लिए इस प्रकार का एक्ट लाया गया ताकि उनको ये पता ना लग सके। और वो किया क्यों गया, अगर उनको पता लग जाता है, सपोज किसी को ये मतलब हमारी जो संस्कृति है उसमें लोगों को ज़्यादातर मतलब मेल बॉय ही चाहिए होते हैं, मेल चाइल्ड चाहिए होता है, तो वहाँ पे वो उनको यदि पता लग जाएगा कि ये फीमेल होने वाला है तो वो इसका अबॉर्शन करा देते हैं। तो अबॉर्शन को रोकने से पहले ही इस प्रकार का ये एक्ट लाया गया ताकि वो लिंग निर्धारण ना कर सकें, उनको पता ही ना लगे कि क्या होने वाला है। पहली चीज़। दूसरी चीज़, एक और एक्ट है, इसका नाम है medical termination of pregnancy act 1971। ये भी इंपॉर्टेंट एक्ट है। ये क्या कहता है कि अभी जब भ्रूण जो स्टैब्लिश हो जाता है उसके होने के बाद यहाँ पे कुछ वीक्स का टाइम बताया गया है कि आप उसको अबॉर्ट नहीं करा सकते हो, ये गैर कानूनी चीज़ है, आप उसे अबॉर्ट नहीं करा सकते हो। तो इस प्रकार का एक्ट लाया गया कि जब भ्रूण बन जाता है उसको आप अबॉर्ट नहीं करा सकते हो। मैं आपको बता चुका हूँ, भ्रूण बनने का मतलब एक प्रकार से उसने शेप ले लिया, शेप ले लिया मतलब कि एक प्रकार से वो आ, उसको एक एक अधिकार प्राप्त हो गया, जैसे कि हम कहते हैं ना आर्टिकल 21 के तहत जीवन जीने का अधिकार, तो उसको भी जीवन जीने का अधिकार प्राप्त हो गया जब उसने शेप ले लिया है एक। तो आप यदि उसको मारते हो, एक प्रकार से हत्या कर रहे हो आप उसकी, तो वो एक गैर कानूनी काम हो जाता है, उसके लिए सजा का प्रावधान भी है। अब सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो है यूएन के 2015 से 30 के लिए, तो वहाँ पर एक लक्ष्य है उनमें से जेंडर इक्वलिटी का, तो ये भी आपको पता होना चाहिए, जेंडर इक्वलिटी एसडीजी गोल में भी शामिल है। तो ये सारी की सारी चीज़ें हैं। अब मैं आपको बता चुका हूँ जो मेडिकल टर्मिनेशन प्रेगनेंसी एक्ट है 1971 का, ये एक्ट है। इसके बाद अभी एक अमेंडमेंट लाया गया है, बिल को ले, एक बिल लाया गया है इसको लेकर के, इसमें अमेंडमेंट करने को लेकर के, तो बिल अभी पास नहीं हुआ, मतलब एक्ट नहीं बना है, 2020 में लाया गया है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे क्या क्या डिफरेंसेज हैं। तो ये 24 वीक की जो बात की गई है, ये नए जो अमेंडमेंट बिल लाया गया है वहाँ पे मेडिकल बोर्ड अगर in case substantial fetal abnormality abnormality sorry मतलब कोई कोई अबनॉर्मल जो कंडीशन हो जाती है तो वहाँ पर मेडिकल बोर्ड रिकमेंड कर सकता है कि 24 वीक पर भी आप मोर देन 24 वीक से ज़्यादा पर भी आप इसका टर्मिनेशन करा सकते हो, यानी कि अबॉर्ट करा सकते हो। तो उस प्रकार का प्रावधान लाया गया है मोर देन 24 वीक से ज़्यादा का मेडिकल बोर्ड यदि रिकमेंड करता है। ये पहले शामिल नहीं था उन्नीस सौ इकहत्तर के एक्ट में। एक और चीज़ है, 20 से 24 वीक पे यहाँ पे लाया गया है, ये भी अलाउड नहीं था पहले एमआरटी, ये उन्नीस सौ इकहत्तर के एक्ट में कि दो डॉक्टर्स यदि इसके लिए सजेस्ट कर देते हैं तो 20 से 24 वीक के बीच में भी आप अबॉर्ट करा सकते हो। तो ये कुछ प्रोविज़न इनके अंदर लाए गए हैं, तो इनके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए। एमआरटीपी एक्ट 1971 और नया भी बिल भी लाया गया है 2020 में, यहाँ पे बताया गया है कि 24 वीक्स के ऊपर भी आप मेडिकल बोर्ड यदि रिकमेंड कर देता है तो अबॉर्शन कराया जा सकता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, इनके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए। पेज नंबर आठ में बात की जा रही है Rajasthan की पर्सनैलिटी है राजसमंद की एक, इनका नाम है बसंती लाल बाबेल, डॉक्टर बसंती लाल बाबेल हैं। तो इनकी एक पुस्तक है, इसके लिए उनको राज पुरस्कार दिया गया है। इनकी पुस्तक का नाम है भरण पोषण कानून, ये इनकी पुस्तक है, नाम याद रखिएगा। पूर्व न्यायाधीश भी रह चुके हैं डॉक्टर बसंती लाल बाबेल साहब, तो इनकी पुस्तक काफ़ी फेमस है भरण पोषण कानून, तो इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। इसके लिए इनको राज पुरस्कार प्रदान किया गया है।
पेज नंबर नौ पे बात की जा रही है गेहूं की एक नई किस्म है डब्ल्यू एच बारह सौ सत्तर। ये किस्म किसने विकसित की है? चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी ने। चौधरी चरण सिंह कृषि यूनिवर्सिटी है। ये यूनिवर्सिटी कहाँ पर स्थित है ये मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। तो इस यूनिवर्सिटी ने एक नई किस्म बनाई है गेहूं की, इसका नाम है डब्ल्यू एच बारह सौ सत्तर, याद रखिएगा। तो ये किस्म बहुत अच्छी बता रहे हैं, अच्छी पैदावार होगी, बीमारियों से लड़ने में सक्षम रहेगी किस्म। जैसी कुछ बीमारियों को बात की उन्होंने, पीला रतवा ये गेहूं को लगने वाली बीमारी है, भूरा रतवा, पत्ता अंगमारी, सफ़ेद चूर्णी, ये कुछ बीमारियां हैं, इनके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए कि गेहूं को फसल को लगने वाली बीमारियां हैं। तो ये बीमारियों को लड़ने में सक्षम है ये जो नई किस्म डेवलप की है उन्होंने डब्ल्यू एच बारह सत्तर, तो इसका नाम जरूर याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट हो जाती है। पेज नंबर नौ पे स्पोर्ट्स संबंधी न्यूज यहाँ पे, ये है पूर्व ऑस्ट्रेलिया के ऑलराउंडर हैं एरिक फ्रीमैन। तो एरिक फ्रीमैन साहब का निधन हो गया है, ऑस्ट्रेलिया से, ऑस्ट्रेलिया के क्रिकेटर हैं, ऑलराउंडर थे ये, तो इनका निधन हो गया है, इनके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए, एरिक फ्रीमैन। ये यहाँ पे आप देख सकते हैं, इनकी पिक्चर है ये। पेज नंबर नौ पे बात की जा रही है, ये बात की जा रही है महिला वनडे क्रिकेट विश्व कप 2022 से दुबई में होगा। महिला वनडे क्रिकेट विश्व कप यानी कि महिलाओं का जो वनडे क्रिकेट है उसका विश्व कप 2022 में दुबई में होगा। अभी 2020 में जो वन टी ट्वेंटी का वनडे होकर चुका था वो भी दुबई में हुआ था, तो ये भी इंपॉर्टेंट बात हो जाती है। मेरे को ये बताइए अभी जो आईपीएल होकर चुका है दुबई में, उसमें विजेता टीम और उपविजेता टीम कौन रही, उनके नाम कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि वो किसने जीता था। तो ये भी दुबई के अंदर होने जा रहा है, दुबई मतलब यूएई जो कंट्री है वहाँ पे होगा विश्व कप महिलाओं का 2022 में। पेज नंबर दस में बात की जा रही है, ये बात की जा रही है सोमालिया ने केन्या के साथ सभी कूटनीतिक संबंध तोड़ दिए हैं। कूटनीतिक मतलब डिप्लोमेटिक जो संबंध होते हैं वो तोड़ दिए हैं, जो आपने सुना होगा हमारे डिप्लोमेटिक संबंध होते हैं कई सारे विदेशी देशों से, तो उस प्रकार से सोमालिया ने भी ऐसा किया है, केन्या के साथ सभी कूटनीतिक संबंध तोड़ दिए हैं। ये आप देख सकते हैं इनकी लोकेशन, ये है सोमालिया, यहाँ पे है केन्या, तो इनकी बॉर्डर शेयर होते हैं यहाँ पे। हॉर्न ऑफ अफ्रीका ये जो एरिया है इसमें सोमालिया शामिल है, यहाँ देख सकते हैं हिंद महासागर वाले एरिया आ जाता है, अरेबियन सागर वाले एरिया आ जाता है। तो ये कुछ आइडिया है, इनके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए। मेगादुसी, मेगादुसी मोगादिशु सोमालिया की कैपिटल है और नैरोबी केन्या की कैपिटल है, इसके बारे में भी आपको आइडिया होना चाहिए। पेज नंबर दस में बात की जा रही है, ये एक वैज्ञानिक हैं, अंतरिक्ष वैज्ञानिक, स्पेस के क्षेत्र में काम करने वैज्ञानिक है, इनका नाम है प्रोफेसर नरसिम्हा। तो इनका अभी निधन हो गया है। ये आप देख सकते हैं इनकी पिक्चर, बहुत ही अच्छी पर्सनैलिटी थी, सत्यासी वर्ष की उम्र में इनका निधन हुआ है। पद्म विभूषण से भी इनको सम्मानित किया गया था, तो बड़ी पर्सनैलिटी बन जाते हैं, तो इनके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए, प्रोफेसर नरसिम्हा अंतरिक्ष वैज्ञानिक। पेज नंबर दस में बात की जा रही है, ये है अमेरिका ने तुर्की पर प्रतिबंध लगा दिए हैं कुछ, तो यहाँ देख सकते हैं न्यूज़ है ये कि ये प्रतिबंध लगाए हैं, किसको लेकर लगाए हैं, S four hundred missile system है एक, जो कि रशिया से तुर्की ने खरीदा था, उसको लेकर के अमेरिका ने तुर्की के ऊपर प्रतिबंध लगा दिए हैं। तो ये यहाँ पे न्यूज़ कवर की गई है, तो इसके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए कि एस फोर हंड्रेड मिसाइल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये किस देश की है, तो रशिया देश की है, जिससे भारत ने भी डील की है और तुर्की ने भी डील की है एस फोर हंड्रेड को लेकर के, मिसाइल सिस्टम में बहुत ही अच्छा एक, तो ये सारी की सारी चीज़ें हैं इसमें।
तो मुझे आशा है कि ये सेक्शन आपको अच्छा लगा होगा और वीडियो अच्छी लगी है तो ज़्यादा से लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें ताकि और भी लोग इस प्रकार की वीडियो का फ़ायदा उठा सकें। आप मुझे अपने सुझाव कमेंट बॉक्स में भेज सकते हैं या मुझे ईमेल भी कर सकते हैं। इसी के साथ धन्यवाद, मिलते हैं अगली वीडियो में।